नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त दीपक और आप देख रहे हैं हमारा चैनल Excellence Technology. आज की वीडियो में दोस्तों हम लोग डिस्कस करेंगे सेट्स के फंक्शंस को। लास्ट वीडियो में हम लोगों ने डिस्कस किया था कि सेट्स क्या होते हैं, उनको कैसे क्रिएट किया जाता है, उसको कैसे डिलीट, एक्सेस और अपडेट किया जाता है। वो सारा कुछ हम लास्ट वीडियो में कर चुके हैं। जिन्होंने अभी वो वीडियो नहीं देखी है तो डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक अवेलेबल है और आई कार्ड में भी उसका लिंक आ रहा है, तो आप वहाँ से एक बार उसको जरूर चेकआउट कर लें। तो चलिए दोस्तों चलते हैं सीधे हम लोग अपने पाईचार्म की तरफ। तो ये आ गए हम अपनी पाईचार्म में। तो सेट के फंक्शंस देखिए हमारे पास कौन से होते हैं, length, max, min, sum, any, all and sorted. ये सारे फंक्शन हम ऑलरेडी वैसे लिस्ट के अंदर भी कर चुके हैं, टपल के अंदर भी कर चुके हैं और कुछ फंक्शन हम डिक्शनरी के अंदर भी कर चुके हैं। तो यहाँ पे फिर से रिपीट हो रहे हैं, तो एक बार देख लेते हैं यहाँ पे भी कि ये कैसे काम करते हैं। तो लेट्स से अब सबसे पहला फंक्शन है लेंथ। तो लेंथ फंक्शन क्या करेगा, एल ई एन, और ये सिंगल आर्गूमेंट लेगा और ये आर्गूमेंट लेगा सेट। तो मैंने यहाँ पे माई सेट नाम का ऑलरेडी एक सेट बना के रखा हुआ है जिसकी ये कुछ एलिमेंट्स मैंने ऐड किए हुए हैं। और आपको पता है कि जो सेट क्रिएट किया जाता है वो करली ब्रेसिस के साथ किया जाता है और इसमें डुप्लीकेट वैल्यूज़ नहीं आती हैं और ये हमेशा अनऑर्डर्ड और अनइंडेक्स्ड होता है। तो मैं इसको यहाँ से रन करता हूँ तो देखिए आपके पास आउटपुट में क्या आ रहा है, यहाँ पे नीचे देखेंगे आउटपुट में आपके पास आ रहा है सेवन। तो इसमें से इसकी जो लेंथ है वो टोटल कितनी है, सेवन। इसी तरह अगर हम मैक्स देखें तो मैक्स के लिए मैंने अब यहाँ पे मैं इसको मिटा देता हूँ और लिखता हूँ मैक्स, और मैंने यहाँ से मैक्स एलिमेंट देखना है तो मैंने देखा कि मैक्स एलिमेंट उसकी आउटपुट क्या आ रही है, नाइनटीन आ रही है मैक्स। और सबसे बड़ा एलिमेंट कौन सा है इसमें से, नाइनटीन। अब इसको थोड़ा और ट्रिकी करते हैं। अब लेट से मैंने इसमें एक और एलिमेंट ऐड कर दिया, उसकी टाइप है स्ट्रिंग और दीपक नाम का एक एलिमेंट मैंने ऐड कर दिया है। अब मैं इसको रन करता हूँ तो देखिए आपके पास नीचे क्या आ रहा है, एरर आ रहा है। वो कह रहा है कि यहाँ पे हम स्ट्रिंग एंड इंट के ऊपर इन इंट और स्ट्रिंग को हम लोग यहाँ पे कंपेयर नहीं कर सकते हैं, क्योंकि यहाँ पे आपके पास वैल्यूज़ इंटीजर में है और यहाँ पे आपके पास वैल्यू स्ट्रिंग में है, तो हम इसको कंपेयर ही नहीं कर सकते कि कौन बड़ा है, क्योंकि स्ट्रिंग और इंटीजर आपस में कभी कंपेयर ही नहीं होते। तो इसलिए आपको क्या करना पड़ेगा, अगर आप करना चाहते हैं कि तो आपको अलग से एक सेट चाहिए होगा जिसमें सिर्फ और सिर्फ कौन सी वैल्यूज़ होंगी। मैंने यहाँ पे एक और सेट बना लिया माई सेट टू, और लेट से मैंने यहाँ पे वैल्यूज़ दे दी दी कोमा दीप कोमा दीप। अब देखिए मैं इसको यहाँ से रन करता हूँ और यहाँ पे अब मैं देखता हूँ कि मैक्स माई सेट टू में से सबसे बड़ा कौन सा है, और मैंने इसको यहाँ से रन किया तो देखिए आउटपुट में क्या आ रहा है, सबसे दीप, डी डबल ई पी, क्योंकि जो स्मॉल डी होता है उसकी जो इसमें जब जब भी हम लोग स्ट्रिंग को कंपेयर करते हैं तो उसमें स्काई वैल्यूज़ को कंपेयर किया जाता है, किसकी स्काई वैल्यू बड़ी है या छोटी है। तो जो स्मॉल डी है उसकी जो स्काई वैल्यू है वो कैपिटल डी से बड़ी है, इसलिए जो स्मॉल डी वाला दीप है वो यहाँ पे मैक्स दिखा रहा है। इसी तरह अगर मैं यहाँ पे मिन देखूँ कि आपको मिनिमम देखना है, सबसे छोटा कौन है, तो यहाँ पे क्या दिखा रहा है वो कैपिटल डी वाले को यहाँ पे छोटा दिखा रहा है, क्योंकि कैपिटल डी की जो स्काई वैल्यू है वो स्मॉल डी से जो होती है वो छोटी होती है। इसी तरह अगर मैं मिन देखूं माई सेट में से, ये वाला जो सेट है इसमें से देखूं कि मिन कौन सा है, तो यहाँ पे आपके पास आउटपुट में आएगा वन, कि वन जो है वो यहाँ पे सबसे छोटा है। तो ऐसे करके आप मिन और मैक्स फंक्शन का यूज़ कर सकते हैं। इसी तरह अगर आप सम करना चाहें तो यहाँ पे आप सम भी जो है कर सकते हैं। सम हमेशा इंटीजर वैल्यू का होता है, तो यहाँ पे हम लोग सम कर सकते हैं। तो सम में आपके पास क्या आ रहा है 44, जितने भी एलिमेंट्स हैं सभी का टोटल कितना है 44। तो इनबिल्ट देखो पाइथन की यही ब्यूटी है कि इसके अंदर इनबिल्ट इतने सारे फंक्शन हैं कि आपका काम जो है ये बहुत छोटा कर देते हैं। इसी तरह हमारे पास एक फंक्शन आता है एनी। एनी फंक्शन आपको बूलियन रिजल्ट देता है ट्रू या फॉल्स के अंदर। अब एनी इसमें से देखेगा कि क्या कोई एलिमेंट यहाँ पे ब्लैंक तो नहीं है, किसी एलिमेंट की वैल्यू नल, जीरो या ब्लैंक तो नहीं है। तो मैं देखो इसको यहाँ से रन करता हूँ तो यहाँ पे रिजल्ट क्या आ रहा है ट्रू। ट्रू इसलिए आ रहा है क्योंकि जो माई सेट है इसके अंदर हर एलिमेंट की वैल्यू क्या है ट्रू है, किसी भी एलिमेंट जो है वो ब्लैंक नहीं है, नल नहीं है, फॉल्स नहीं है। लेकिन यहाँ पे अगर मैं एक भी एलिमेंट, लेट से मैंने यहाँ पे ज़ीरो ले लिया, अब ज़ीरो किसके बराबर होता है, ज़ीरो होता है फॉल्स के बराबर, तो एक एलिमेंट फॉल्स आ गया, तो यहाँ पे देखिए रिजल्ट क्या है आपके पास, यहाँ पे अभी भी स्टिल ट्रू है, क्योंकि कोई भी एक एलिमेंट इसको यहाँ पे ट्रू चाहिए होता है, बाकी चाहे सारे फॉल्स क्यों ना हो। अब देखिए मैं यहाँ पे एक सेट और बनाता हूँ, माई सेट थ्री इक्वल टू यहाँ पे मैंने दे दिया ज़ीरो कॉमा ज़ीरो, और अब मैं यहाँ पे माई सेट थ्री को चेक करता हूँ तो आपके पास रिजल्ट यहाँ पे फॉल्स में कन्वर्ट हो जाएगा, क्योंकि इसमें से कोई एक सिंगल वैल्यू भी जो है वो ट्रू नहीं है। लेकिन एनी वैल्यू, कोई भी एक वैल्यू अगर इसमें ट्रू है तो रिजल्ट किसमें कन्वर्ट हो जाएगा, यहाँ पे ट्रू में कन्वर्ट हो जाएगा। इसी तरह हमारे पास एनी है, इसी तरह हमारे पास आता है ऑल फंक्शन। ऑल क्या चाहता है, ऑल चाहता है कि जितनी भी एलिमेंट्स हों सभी की वैल्यू जो है वो ट्रू होनी चाहिए, किसी एक की वैल्यू भी फॉल्स नहीं होनी चाहिए। अब लेट से हमारे पास माई सेट है, अब माई सेट में देखिए सारे ट्रू हैं, लेकिन यहाँ पे एंड में एक वैल्यू जो है वो फॉल्स है, वो ज़ीरो है। तो मैंने इसको रन किया तो इसका रिजल्ट देखिए आपके पास क्या आ रहा है, यहाँ पे फॉल्स आ रहा है, क्योंकि यहाँ पे एक वैल्यू जो है वो फॉल्स है। लेकिन अगर सारी वैल्यूज ट्रू होंगी, ऑल, ऑल फंक्शन क्या कहता है, all values, all values true होनी चाहिए, तो वो आपको रिजल्ट क्या देगा, ट्रू देगा। तो ये था हमारे पास ऑल फंक्शन, राइट। इसी तरह हमारे पास आता है एक फंक्शन, उसको हम कहते हैं सॉर्टेड। वो आपके इनको क्या कर देगा, सॉर्ट कर देगा। मैंने लिखा सॉर्टेड और इसको रन किया तो देखिए आपके पास जो आपका सेट है वो पूरी तरह सॉर्ट हो चुका है। One two three five six seven फाइव सिक्स एट नाइनटीन तक वो सेंडिंग ऑर्डर में यहाँ पे सॉर्ट हो चुका है। तो ये है सॉर्टिंग आपके पास कि आप सॉर्ट जो है वो इस तरह कर सकते हैं। नेक्स्ट वीडियो के अंदर हम इसके और मेथड्स करेंगे, जैसे इंटरसेक्शन, यूनियन, सिमेट्रिक, ये सारे मेथड्स करेंगे, तो वो नेक्स्ट वीडियो में करेंगे दोस्तों। होप दोस्तों आपको आ, समझ आया होगा कि ये चीज़ें हम सारी जो है ये हम लोग कैसे कर सकते हैं। और अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो आप हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा ताकि आपके पास और अच्छी अच्छी वीडियोज़ आप तक पहुंचती रहें। और आप हमें फेसबुक पे भी फॉलो कर सकते हैं और इंस्टाग्राम पे भी आप हमें फॉलो कर सकते हैं। Thank you friends.